Hello everyone, I am Aastha. Welcome to government job genuine notification YouTube channel. Tenth and twelfth pass candidate के लिए एक और न्यू भर्ती, परमानेंट भर्ती 2023 में इसके जो एप्लीकेशंस हैं जनवरी 2023 में स्टार्ट हो जाएंगे। पोस्ट अभी आप देख रहे हैं वन रक्षक एंड jail prahari की पोस्ट रहेगी। So tenth and twelfth pass candidate के लिए ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और परमानेंट भर्ती रहेगी। पोस्ट भी बाईस बाईस सौ प्लस है, दो हज़ार दो सौ प्लस यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई हैं, जिसमें वन रक्षक की वैकेंसी ज़्यादा है। jail prahari की जो वैकेंसी है वो टू हंड्रेड समथिंग है, टू हंड्रेड या टू हंड्रेड फिफ्टी वैकेंसीज रहेंगी। वन रक्षक यानी forest guard की जो वैकेंसी है वो सत्रह सौ प्लस वैकेंसी है। अगर आप forest guard बनना चाहते हैं या forest guard की जॉब चाहते हैं, टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों ही बेस के लिए ये दोनों पोस्ट हैं। जैसे कि forest guard की जो पोस्ट रहेगी इसके लिए टेंथ पास एलिजिबल रहेंगे एंड jail prahari की जो पोस्ट रहेगी इसके लिए 12th pass eligible रहेंगे। सो, दोनों ही कैंडिडेट जिन्होंने टेंथ या ट्वेल्थ पास आउट हैं, जनवरी 2023 से एप्लीकेशन, online application start होंगे, अप्लाई कर सकेंगे। मैं अभी आपको इसका जो notification है वो क्लियर करूंगी। उसके बाद अगर आपको लगता है अप्लाई करना चाहते हैं तो आप भी जब इसके एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे then आप अप्लाई कीजिएगा, लेकिन उसके पहले आप इसका एक बार notification जरूर रीड कीजिएगा। चलिए हम देख लेते हैं इसका notification. अब यहाँ पर आप ये notification देख रहे हैं, ये notification तो मध्य प्रदेश से है, लेकिन यहाँ पर भारतीय नागरिकों से एप्लीकेशन इनवाइट किए जा रहे हैं। जो अदर स्टेट के स्थायी निवासी होंगे, मध्य प्रदेश के जो स्थायी निवासी नहीं हैं, अदर स्टेट के हैं, एम यूपी, छत्तीसगढ़ या राजस्थान जहाँ के भी हैं, और अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आप रिजर्व जो कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे उनको रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। सभी कैंडिडेट एमपी के, एमपी स्टेट से जो दूसरे स्टेट के कैंडिडेट हैं, एमपी के नहीं हैं, वो किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करते हो, जनरल कैटेगरी में आप इसमें माने जाएंगे, अप्लाई करेंगे। सो, यहाँ पर आप इसकी एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट देख रहे हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन इसके 20 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। 3 फरवरी 2023 तक इसमें आप online apply कर सकेंगे। आवेदन पत्र में संशोधन 20 जनवरी से लेकर के 8 फरवरी तक आप इसमें करेक्शन कर पाएंगे। परीक्षा की डेट और दिनांक यहाँ पर दिया गया है कि 11 मई 2023 से आपके एग्जाम होंगे। रिटर्न एग्जामिनेशन होगा सिलेक्शन प्रोसीजर में। सीधी भर्ती के लिए आपको एप्लीकेशन फीस पे करनी होगी। जनरल कैंडिडेट के लिए तो पाँच सौ रुपये है और जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, एस सी एस टी कैंडिडेट हैं, पिछड़ा वर्ग निःशक्त जन कैंडिडेट जो रहेंगे उन सभी के लिए ढाई सौ रुपये रहेगी। अब यहाँ पर जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं, मध्य प्रदेश के मूल निवासी नहीं हैं, उनके लिए भी पाँच सौ रुपये, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग उनके लिए भी पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस पे करनी होगी। ओके, एग्ज़ाम आपका जो डेट वगैरह 11 मई 2023 है और इसमें किस तरह से एग्ज़ाम होगा, सुबह आठ से नौ और एक से दो यहाँ पर टाइमिंग वगैरह सब दी गई है। उत्तर अंकित का समय यहाँ पर पूरा डिटेल में दिया गया है। ओके, अब इसमें एक और इम्पोर्टेंट बात कि अदर स्टेट के जो भी कैंडिडेट हैं, मीन्स आप एमपी के स्थायी निवासी नहीं हैं, लेकिन फिर भी सभी कैंडिडेट का मध्य प्रदेश रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य रहेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे, इसमें परीक्षा केंद्र से रिलेटेड कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, वो आप इसमें देख लीजिएगा। अब यहाँ पर हम देखेंगे इसमें टोटल वैकेंसीज, तो जो वन वन रक्षक यानी forest guard की जो पोस्ट है, इसके लिए टोटल वैकेंसी है एक हज़ार सात सौ बहत्तर, सत्रह सौ बहत्तर वन forest guard की वैकेंसी है। सैलरी उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार यहाँ पर सैलरी है। शैक्षणिक योग्यता में मध्य मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल से अथवा मान्यता प्राप्त पुरानी पद्धति से हायर सेकेंडरी पास आउट होना चाहिए, हायर सेकेंडरी पद्धति से टेंथ पास आउट होना चाहिए, दसवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। जो टेन प्लस टू सिस्टम था उसका आपका ट्वेल्थ टेंथ पास आउट होना चाहिए, वो यहाँ पर forest guard के लिए एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरीज वाइज यहाँ पर वैकेंसी बताई गई है, किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज हैं, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसमें देख लीजिएगा। एक और पॉइंट यहाँ पर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट एलिजिबल नहीं रहेंगे, क्योंकि वन रक्षक फील्ड पद, फील्ड का पद है, इस कारण विकलांगों को भर्ती में शामिल करने का प्रावधान नहीं रखा गया है। ओके, सो यहाँ पर यह है। लेकिन मध्य प्रदेश शासन सामाजिक न्याय विभाग की अधिसूचना इतने एक दिनांक 20 दिसंबर 2019 द्वारा वन रक्षक के पदों पर निःशक्त जनों की नियुक्ति से छूट प्रदान की गई है। सो इसको जरूर आप देख लीजिएगा पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए। इसके बाद यहाँ हम देखेंगे जैसे कि यहाँ पर दिया गया है स्थायी निवासी के संबंध में, तो भारत के नागरिक हों वो अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ दिया गया है अभ्यर्थी के पास सक्षम अधिकारी द्वारा निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। ऐसे अभ्यर्थी जो मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी नहीं हैं, सिर्फ अनारक्षित के अंतर्गत यहाँ पर आवेदन करेंगे। जो रिलैक्सेशन रहेगा वो सिर्फ एमपी के कैंडिडेट को ही दिया जाएगा, अदर स्टेट के कैंडिडेट को नहीं दिया जाएगा। एज लिमिट 18 से 33 साल रहेगी। ओके, एंड फीमेल कैंडिडेट अनारक्षित रहे, अनारक्षित जो फीमेल कैंडिडेट हैं, इसके अलावा अनुसूचित जाति जनजाति जो कैंडिडेट है उनके लिए 18 से 38 साल रखी गई है। सो यहाँ forest guard के लिए हो गया। सभी पदों के लिए अभ्यर्थी का रोज राज्य के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य रहेगा। एज रिलैक्सेशन आप देख लीजिएगा, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं notification में। अब यहाँ पर जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा forest guard पद पर, इसमें मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल द्वारा लिखित परीक्षा ली जाएगी और इसमें शारीरिक क्षमता परीक्षण भी किया जाएगा। लिखित परीक्षा में अनारक्षित कैंडिडेट के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स 33 होना चाहिए। अनुसूचित जाति जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग के कैंडिडेट के लिए 23 मार्क्स लाना, 23% मार्क्स लाना जरूरी है इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए।
ओके, अब यहाँ पर आ, हम देखेंगे यहाँ वन रक्षक पद के जिल का कैडर पद, ये चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं। पाठ्यक्रम दिया गया है तो वन रक्षक पद के लिए लिखित परीक्षा मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल द्वारा निर्धारित 100 मार्क्स की आपका रिटन एग्जाम होगा, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में रहेगा। जो भी आपका मीडियम है उसमें आप ये एग्जाम दे सकते हैं। शारीरिक क्षमता परीक्षण होगा जिसमें मेल के लिए एक सेंटीमीटर हाइट मांगी गई है, 79 सेंटीमीटर सीना है और फुलाने पर 5 सेंटीमीटर एक्सटेंशन के साथ में है, यानी seventy nine plus five centimetre. Female के लिए 150 सेंटीमीटर हाइट रखी गई है। ओके, रिजर्व कैटेगरी को मिल जाएगा जो भी एमपी के हैं। एंड यहाँ पर पैदल चाल रहेगी। पुरुष कैंडिडेट को चार घंटे में 25 किलोमीटर और जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनको चार घंटे में 14 किलोमीटर की दूरी पैदल पूर्ण करनी होगी। यह केवल अर्हता के लिए यानी क्वालिफाई करने के लिए, क्वालिफाइंग नेचर का है, कोई मार्क्स वगैरह नहीं रहेंगे। परीक्षा का शहर तो एमपी के और पूरे मध्य प्रदेश में जो 50 मुख्यालयों पर यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर यहाँ आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा। ओके, सो ये यहाँ रहेगा। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड भी यहाँ दिया गया है क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। इसके बाद हम बात कर लेंगे jail prahari की पोस्ट। अब यहाँ पर है ये jail prahari की पोस्ट के बारे में दिया गया है, वेतनमान शैक्षणिक योग्यता। तो यहाँ वेतनमान दिया गया है, पदमान प्रहरी का रहेगा, वेतनमान बावन सौ से बाईस हज़ार दो सौ उन्नीस सौ ग्रेड पे पे रहेगा। सातवें वेतन आयोग से उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार लेवल फोर से। और यहाँ पर दिया गया है स्टाइपेंड वगैरह दिया जाएगा इसमें, जैसे कि वेतन के अनुसार न्यूनतम प्रथम वर्ष सेवेंटी परसेंट, सेकेंड ईयर में आपका एटी परसेंट और थर्ड ईयर जो रहेगा उसके प्रोबेशन पीरियड का उसमें नाइन्टी परसेंट यहाँ पर स्टाइपेंड दिया जाएगा। आरक्षण तालिका, तो आरक्षण तो सिर्फ एमपी के ही रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट को मिलेगा। टोटल पोस्ट यहाँ पर आप देख रहे हैं, कुल रिक्त पद अनारक्षित यहाँ पर सिक्सटी सेवन, सो यहाँ टोटल टू हंड्रेड यहाँ पर आप देखेंगे टू हंड्रेड यहाँ पर टोटल दिया गया है। ओके, न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में इसमें टेन प्लस टू प्रणाली के अधीन कम से कम हाई स्कूल परीक्षा उत्तीर्ण अथवा पुरानी प्रणाली से हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। यानी टेंथ पास भी, टेन प्लस टू से अगर आपने किया है तो टेंथ पास भी, और अगर जो पुरानी प्रणाली थी उससे आपका हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। टेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर भी फिजिकल रिक्वायरमेंट रखी गई है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट मेल के लिए, एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर हाइट फीमेल के लिए। Okay, and qualifying nature, qualifying marks यहाँ पर दिए गए हैं, कितना होना चाहिए, रिलैक्सेशन जो रिजर्वेशन है कैटेगरीज वाइज वो भी इसमें बताया गया है। सो ये आप रीड आउट कर लीजिएगा। ओके, ये दोनों ही पोस्ट के लिए वैकेंसी काफ़ी अच्छी आई है और परमानेंट रहेंगी। भारत का नागरिक होना जरूरी है, वो वही सारे रूल हैं जो वन आरक्षक के लिए है। यहाँ पर एज देखेंगे, आयु सीमा में छूट यहाँ पर दी गई है अठारह से तैंतीस साल तो मेल कैंडिडेट के लिए है, अनारक्षित के लिए, और फीमेल जो वन वन रक्षक की जो पोस्ट थी forest guard की, उसके लिए जो एज क्राइटेरिया है वही इस पोस्ट के लिए भी एज क्राइटेरिया रखा गया है। ओके, सो जनवरी में इसके एप्लीकेशन स्टार्ट है बीस जनवरी से। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें मध्य प्रदेश के रोजगार कार्यालय में पंजीयन होना जरूरी है।
अब इसमें जो प्रहरी पद है इस पर आपकी जो फिजिकल में देखिए 800 मीटर दौड़ रहेगी, 2 मिनट 50 सेकेंड गोला फेंक रहेगा इसमें आपका, और फीमेल के लिए 4 मिनट में आप 800 मीटर रनिंग रहेगी। ओके, सो यहाँ पर ये पूरा डिटेल में दिया गया है क्या क्या रिक्वायरमेंट रहेगी, आप इसको चेक जरूर कर लीजिएगा। आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अप्लाई करने से पहले एक बार notification आप चेक जरूर कीजिएगा। Thank you.